सोचिए शहाबुद्दीन साहब उतने दिग्गज कार्यकर्ता थे, खम्बा थे, राजद के एक पिलर थे, जो कहीं से कहीं भी किधर से भी किधर परिस्थिति बदल देते थे।
बदल देते थे।
तो वैसे व्यक्ति को इन्होंने इग्नोर कर दिया। अल्पसंख्यक के राजद में आज है, चाहे उस दिन मंच पर दिख रहे थे दो चार दस आदमी, क्या वो लोग ये भी उम्मीद रखते हैं कि जो शहाबुद्दीन साहब के नहीं हुए हमारा हो जाएंगे?
जी।
कभी नहीं। ओसामा जी अगर आते हैं तो नवयुवक जितने लड़के हैं पढ़ने वाले, ये तो बिल्कुल फिदा हो जाएंगे, एकदम बिल्कुल फिदा।
जी। सपोर्ट करेंगे।
कि एनडीए में अगर जाती है हिना मैडम जी, एनडीए में जाते भरपूर मिलेगा और हर जाति और धर्म के लोग के वोट मिलेगा।
जी। जी।
तो मैडम को भी परिवर्तन करना चाहिए। शहाबुद्दीन साहब क्या कहते थे, क्या करते थे, एक जगह थे, अपने को शहीद हो गए, उस पार्टी के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, लेकिन ये लोग इंडिकेट दे गए कि अब परिवर्तन कर लेना चाहिए, तो परिवर्तन इन लोगों को खुद कर लेना चाहिए।
जी। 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 नमस्कार, अभी मेरे साथ मौजूद हैं भोजपुरी के मशहूर गायक, भोजपुरी के पुरोधा और राजनीतिक विश्लेषक बाबा विजेंद्र गिरी जी। सिवान आजकल पूरे बिहार में चर्चा का विषय बना हुआ है। सबकी नजरें सिवान पे टिकी हैं कि जब तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा के दौरान हिना मैडम से मुलाकात नहीं किए, दोनों लोगों में मुलाकात नहीं हो पाई, तो अब हिना मैडम का फैसला क्या होगा और हिना मैडम किस ओर जाएंगे? तेजस्वी और हिना मैडम के बीच जो मुलाकात का एक उम्मीद थी, एक जो आशा की किरण थी कि मुलाकात होगा, अब मुलाकात तो नहीं हुई, तो अब आगे मैडम को क्या करना चाहिए? बाबा राजनीति के बड़े एक अच्छे विश्लेषक के रूप में जाने जाते हैं, मैडम को क्या करना चाहिए और मुलाकात नहीं होने के चलते राष्ट्रीय जनता दल को कितना नुकसान होगा और मैडम को कितना नुकसान होगा, कितना फायदा होगा, इन तमाम बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। बहुत स्वागत, बहुत वंदन।
बहुत बहुत स्वागत, रउआ के अभिनंदन और रउआ दर्शक के दिल से प्रणाम।
जी, ये कह रहे हैं कि बड़ी चर्चा थी कि 22 को जब तेजस्वी जी जन विश्वास यात्रा के दौरान सिवान आए थे तो सबको एक उम्मीद थी कि दोनों लोगों में मुलाकात होगी, हिना मैडम से और तेजस्वी से मुलाकात होगी। मुलाकात तो हुआ नहीं और दूरियां बढ़ गईं। तेजस्वी जी कह के चले गए कि समय के साथ सबको बदलना चाहिए, परिवर्तन बहुत जरूरी है। तो अब परिवर्तन जब आवश्यक हो गया तो मिलने की कोई उम्मीद अब नहीं रही। तो अब क्या लगता है, नहीं मिलने से राजद को कितना नुकसान होगा और मैडम को कितना नुकसान और फायदा होगा?
देखिए, आपने सवाल तो बहुत अच्छा किया कि तेजस्वी जी आए थे 22 तारीख को, तो मंच पर बोले कि हर समय के अनुसार बदल देना चाहिए, परिवर्तन होना चाहिए।
बदलना चाहिए, जी।
तो यही कहेंगे कि जो भी हिना मैडम के साथ कार्यकर्ता लोग हैं, प्रेमी लोग हैं, चाहने वाले लोग हैं, वो तो इशारा कर दिए हैं कि परिवर्तन कर लेना चाहिए।
जी। जी।
तो मैडम को भी परिवर्तन करना चाहिए। शहाबुद्दीन साहब क्या कहते थे, क्या करते थे, एक जगह थे, अपने को शहीद हो गए, उस पार्टी के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, लेकिन ये लोग इंडिकेट दे गए कि अब परिवर्तन कर लेना चाहिए, तो परिवर्तन इन लोगों को खुद कर लेना चाहिए।
जी। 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 जी।
और उनके चाहने वाला लोग को भी ये सोचना चाहिए कि वो क्या इशारा किए हैं। वो तो खुद बोले हैं कि हम परिवर्तन कर लिए तो इस परिवार को छोड़ रहे हैं, तो ये लोग भी परिवर्तन करके उस परिवार को छोड़ दें, क्योंकि अब राजद और हिना मैडम के परिवार से मोह भंग हो गया, ये लोग इग्नोर कर चुके हैं, अब कहीं से रास्ता चालू नहीं है, सब बंद है।
जी। जी। जी।
अब मैडम को चाहिए, हिना मैडम से यही आग्रह करेंगे, अब जल्द से जल्द अपना निर्णय ले, अपने कार्यकर्ताओं को बैठाएं, राय मशवरा करें, जिले भर के लोगों को बैठाएं और कोई ना कोई निर्णय लें।
जी। अल्पसंख्यक समाज के लोग कहा जा रहा है कि मुलाकात नहीं होने के चलते बेहद नाराज हैं और इस बार अल्पसंख्यक समाज के लोगों का मोह भंग हो गया है राजद से। क्या लगता है सामने लोकसभा का चुनाव है, क्या असर पड़ेगा इसका?
अब देखिए क्यों नहीं होगा, आप बताइए क्यों जी। जितने लोग अल्पसंख्यक के राजद में आज है, चाहे उस दिन मंच पर दिख रहे थे तो चार दस आदमी, क्या वो लोग ये भी उम्मीद रखते हैं कि जो शहाबुद्दीन साहब के नहीं हुए हमारा हो जाएंगे?
जी।
कभी नहीं, अभी नहीं, कभी नहीं। वैसे व्यक्ति को जो अपने को सारी जीवन समर्पित कर दिए राजद के लिए, उस व्यक्ति के परिवार और उस व्यक्ति के लिए ये लोग नहीं खड़े हुए तो क्या आपके लिए खड़े हो जाएंगे?
जी।
ऐसा भी सपना देख रहे हैं, कभी नहीं पूरा होगा। अब आप सोचिए, शहाबुद्दीन साहब उतने दिग्गज कार्यकर्ता थे, खम्बा थे, राजद के एक पिलर थे, जो कहीं से कहीं भी किधर से भी किधर परिस्थिति बदल देते थे।
बदल देते थे।
तो वैसे व्यक्ति को इन्होंने इग्नोर कर दिया, तो आप क्या है? आप कुछ नहीं है।
नुकसान होगा राष्ट्रीय जनता दल को।
बिल्कुल होगा, यह सिवान थोड़ी होगा, पूरे बिहार में होगा, पूरे बिहार में नुकसान होगा।
जी। महागठबंधन के लोग तो कह रहे हैं कि इस बार 40 में 40 सीट हम लोग जीत के लाएंगे।
नहीं नहीं, अब क्या चालीस में चालीस लाएंगे? तीन ठो तो विधायक अभी निकल गए, एक कांग्रेस के, दो राजद के।
जी। खेला हो गया।
हमें तो मालूम पड़ता है कि वो आते आते इलेक्शन ये लोग फिफ्टी फिफ्टी से नीचे न उतर जाए।
जी।
अभी होर लगा है, अभी दस आदमी और खड़े हैं लाइन में।
जो स्थिति आज उत्पन्न हो गई है बिहार की, खास करके सिवान की राजनीति में, अगर शहाबुद्दीन साहब रहते तो ये व्यवस्था नहीं बन बनती और इस तरह की अव्यवस्था की स्थिति उत्पन्न नहीं होती। शहाबुद्दीन साहब एक जगह खड़े रहने वाले आदमी थे।
कभी देखिए, शहाबुद्दीन साहब एक विचाराधारा विचारधारा का नाम है।
जी।
शहाबुद्दीन साहब बिहार नहीं देश के लिए उतने मतलब है इंसानियत कहिए, अडी कहिए, अपने के वो हठ कहिए कि हम ये करेंगे तो करेंगे और किसी से गद्दारी नहीं करेंगे।
जी। जी।
वह व्यक्ति शुरू किए राजद से, प्रारंभ हुआ राजद से, अपने को नछावर कर दिए राजद के लिए।
जी। जी।
वही एक व्यक्ति मिसाल है इस भारत में जो किसी दल के तरफ आज तक नहीं देखे। मेरा नेता कौन है तो लालू जी, मेरा नेता कौन है लालू जी।
कल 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 एक भाजपा के नेता से मेरी बात हो रही थी सिवान में, तो उनका कहना था कि शहाबुद्दीन ने विकास तो वास्तव में विकास किया, लेकिन उनका विकास केवल शहर में रहा, ग्रामीण क्षेत्रों में विकास नहीं किए।
नहीं नहीं, ऐसा बात नहीं है, सब जगह है। आज भी देखिए गरीब मोहल्ले में चले जाइए, दलित अति पिछड़े के लोग हैं, गरीब गुरबा जितने लोग हैं, बहुत आज भी वो लोग रोते हैं शहाबुद्दीन साहब के लिए, बहुत किए थे।
जी।
और जब करने का मौका आया तो यही महागठबंधन जो बना है, इन्हीं लोगों का then है। जो केस हुआ इन लोगों का then है, प्रतापपुर पर हमला हुआ इन्हीं लोगों का then, then है कि बेल हुआ, इन्हीं लोगों का then है कि जेल हुआ, इन्हीं लोगों का then है कि शहीद हो गए, बल्कि वो गए नहीं, ये लोग भेज दिए।
जी। बड़ी जोर से एक चर्चा है कि हिना मैडम या तो जनता दल यूनाइटेड की टिकट पर सिवान से चुनाव लड़ेंगी या फिर भारतीय जनता पार्टी की टिकट से। क्या लगता है मैडम अगर इन दोनों पार्टियों में से किसी एक का दामन थामती हैं तो उनको कुछ लाभ होगा?
बिल्कुल लाभ होगा। देखिए एनडीए में अगर जाती है हिना मैडम जी, एनडीए में जाते भरपूर मिलेगा और हर जाति और धर्म के लोग के वोट मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी। जी।
एनडीए में चाहे भाजपा में जाए या चिराग जी में जाए या उपेंद्र कुशवाहा में जाए, अगर एनडीए में आती हैं तो समझिए कन्फर्म है, एकदम कन्फर्म है।
जी। जी।
और जनता भी अब समझ गई है, खास करके हमारे मुसलमान भाई लोग ये समझ गए हैं कि हम लोग बिहार में और इस दल में कोई वैल्यू नहीं है, सिर्फ हम लोग वोट देने वाले हैं, मजदूरा हैं, प्रणाम करने वाले हैं, प्रणाम सर, प्रणाम सर, प्रणाम सर, इसी में सारे लोग रिटायर हो जाएंगे।
जी।
इन लोग को कुछ मिलने वाला नहीं है। जब उनको नहीं मिलेगा तो ये लोग उम्मीद कभी सपना न दे के जो हमको मिलेगा, प्रणाम करते करते आप रिटायर हो जाएंगे।
<clears throat> बाबा विजेंद्र गिरी जी हैं और इनका कहना है कि मैडम को अब यथाशीघ्र कोई ना कोई विकल्प चुनना चाहिए, कोई ना कोई निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि चुनाव में अब समय बड़ा कम बचा है और ऐसे वक्त में अब विलंब करना कहीं से हितकर नहीं है, अनुचित है। मैडम को तत्काल चाहिए कि शहाबुद्दीन साहब के विकास कार्यों को ध्यान में रखते हुए विकास कार्यों को लेकर के जनता के बीच जाएं, जनता से अपना आशीर्वाद मांगें और बाकी तो जनता मालिक है।
बल्कि आपके चैनल से हम कहना चाहते हैं, एक दिन हमारे साथ आप चलिए, हम चलते हैं मैडम जी के पास और निवेदन करेंगे, आग्रह करेंगे कि निर्णय लीजिए।
जी। जी। जी।
हम विशेष करके आग्रह करेंगे, जो भी निर्णय लेना है, जहाँ भी आपको मान सम्मान मिलता है, हमें मैडम जी को, सामा जी को मान सम्मान चाहिए।
जी। जी। एक और बड़ी जोड़ की चर्चा है, देखिए हम भूल रहे थे, ए, कुछ लोगों का कहना है कि हिना मैडम चुनाव लड़ेंगी और कुछ लोगों का कहना है कि ओसामा साहब चुनाव लड़ेंगे, दोनों में उचित कौन रहेगा?
नहीं देखिए वो ए, हिना मैडम जी का कहना है कि मेरा पुत्र आता है तो हम लोग राय करेंगे और अपने हाँ अपने कार्यकर्ताओं के, अपने परिवार वाले लोगों को सबको बैठाएँगे और हम लड़ते हैं कि मेरा बेटा लड़ता है।
उमरा कर।
और जहाँ तक वो सामाजिक का है तो सामाजिक अगर आते हैं हिना मैडम के सपोर्ट से, आशीर्वाद से और पिताजी के विकास करने के वजह से एक मजदूरी के लिए पुत्र आता है, ये मेरा पिता कुछ किए हैं तो हम मजदूरी के लिए आए हैं, मेरा पिता मजदूरी करके चले गए दुनिया से, तो हम आए हैं मांगने के लिए।
जी। जी।
अगर हमारे पिता कुछ किए हैं समाज के लिए, पार्टी के लिए, तो मुझे भी हक बनता है, इसलिए पिता के लिए हम अपना मजदूरी मांग रहे हैं।
जी।
और वह लड़का यदि आता है, ओसामा जी अगर आते हैं तो नवयुवक जितने लड़के हैं पढ़ने वाले, ये तो बिल्कुल फिदा हो जाएंगे, एकदम बिल्कुल फिदा।
जी। सपोर्ट करेंगे।
उतना देख लीजिएगा, किसी लोकसभा में नहीं होगा जो गैदरिंग होगा नौजवानों के द्वारा।
जी।
पढ़ने वाले लड़का जो शिक्षित है वो तो जानता है ना, जो शिक्षित है वो सारा जानता है विकास कौन किया, किसने किया, कौन करेगा। और ये लड़का नया सोच का लड़का है, पिता का गरिमा बचाएगा, या मैडम जी हो या ओसामा जी हो, पिता का अगर प्लेटफॉर्म बचाएंगे तो ओसामा जी जरूर बचाएंगे।
जी।
अगर माता का आशीर्वाद रहा हिना जी का और पिता शहाबुद्दीन साहब का आशीर्वाद रहा तो पुत्र सिवान के लिए बहुत कुछ कर सकता है।
जी।
और उससे समुदाय के लोग से विशेष आग्रह करेंगे, आप लोग भी जुड़िए, एक बार सिर्फ वोटे न दीजिए, लेना भी जानिए, हक लेना भी जानिए।
जी।
आप अठारह परसेंट है, अब कब मिलेगा आपको? आप भी होशियार हो जाइए, परिवर्तन कीजिए, युग बदल गया है, आप बदलाव जरूरी है।
बदलाव जरूरी है।
अब आप भी लेना जानिए, देना मत जानिए।
जी।
सिर्फ न्योता कीजिएगा, कराइएगा नहीं।
जी।
न्योता खाली करने का जानते हैं, लेना नहीं जानते हैं। इसलिए उस समुदाय के लोग को भी हम निवेदन करेंगे, जितने हमारे मुस्लिम भाई हैं सबको सलाम अदा प्रणाम करते हुए ये आग्रह करते हैं कि आप लोग भी साथ आइए, हिना मैडम को आशीर्वाद दीजिए, उनके लड़के को आशीर्वाद दीजिए।
जी।
और शहाबुद्दीन साहब के आत्मा के शांति हेतु अगर आप मदद करते हैं उनके बाल बच्चे और परिवार को, तो खुदा आपको कभी भी सुखी रखेंगे। आप लोग भी साथ आइए, मौका मिलेगा, आप लोग भी एक आदमी नहीं बचेंगे, सब कोई धीरे धीरे पद पर चला जाएगा। अगर हिना मैडम आ जाती हैं इस प्लेटफॉर्म पर तो बहुत ऐसे मुसलमान भाइयों को प्लेटफॉर्म मिलेगा, गारंटी है।
जी। जी। बाबा का कहना है कि ब- तमाम समाज के लोग जो हैं एक बार ओसामा और हिना मैडम का साथ दें, तभी बिहार में विकास की गाड़ी जो स्थिर हो गई है उसको एक गति मिलेगी और बिहार में विकास को एक नया आयाम मिलेगा। नमस्कार।